नमस्कार दोस्तों, पहले एक वीडियो दिखा रहा हूँ, आप उस वीडियो को देखें ध्यान से तो आपको कुछ समझ में आएगा। हम उसके बाद इस पर बताते हैं। पहले इस वीडियो को देखें ध्यान से, एक सेकंड, बहुत ध्यान से देखें इस वीडियो को। जितना आप ध्यान से देखेंगे तभी आपको मेरी बात समझ में आएगी। देख रहे हैं, इसे बोलते हैं 3D hologram technology. और दूसरा जो फैन वाला देखे हैं वो उसका होलोग्राम फैन टेक्नोलॉजी है। ये टेक्नोलॉजी बिजनेस के एडवर्टाइज के लिए बहुत ही मस्त टेक्नोलॉजी है। और इसी के साथ साथ ये टेक्नोलॉजी देखकर आपको ये और भी कुछ चीज़ें देखने को मिला होगा कि इसमें देखिए कोई भी बैकलाइट नहीं है, ना ही कोई जो है उसमें LCD panel है, जो आपको कैसे इस चीज़ को देखने को मिल रहा है। इसी चीज़ को हम आपको क्लियर बताना चाह रहे थे उस समय, लेकिन अब इस टेक्नोलॉजी को देखकर आपको शायद विश्वास हो गया होगा कि मैं जो कह रहा था वो सही था कि हवा में पिक्चर कैसे दिखेगा। अब इसको हम और भी विशेष तरीके से समझते हैं। देखिए, हमको जानना भी समझना भी ज़रूरी है कि जैसे लोग कहते हैं कि मैजिक, कि कुछ लोग कमेंट भी करते हैं कि मैजिक कैसे हो जाता है। आप टेक्नोलॉजी की मैजिक आप देख सकते हैं, और इस टेक्नोलॉजी की मैजिक को आपको क्लियर करना बहुत ही कठिन होगा, समझ रहे हैं, जो टेक्नोलॉजी है इस समय। इसलिए कुछ चीज़ को समझना भी बहुत ज़रूरी होता है जो आज की टेक्नोलॉजी है, क्योंकि तभी हम उसे यूज़ कर पाएंगे। तो टेक्नोलॉजी को समझने के लिए सबसे पहले हम बताते हैं कि देखिए, सबसे पहले जो चीज़ें हैं हमको समझने के लिए वो हैं कि विदाउट वायर कोई चीज़ कैसे ट्रेवल करती है, यानी उस पर डेटा कैसे ट्रेवल करता है विदाउट वायर। केवल पहले ये देखें ध्यान से। यानी जैसे कोई भी सर्किट में देखिए, अगर डायग्राम है तो उसमें डायग्राम में जो ये सारे सर्किट बने होते हैं तो एक ट्रैक होता है, ट्रैक के थ्रू जो है डेटा हुआ या वोल्टेज हुआ या सिग्नल हुआ या इन कोई भी कम्युनिकेशन इसमें होता है तो वो क्या होता है, ट्रैक के थ्रू जो है एक दूसरे से कनेक्ट होता है, या तो इंटीग्रेट यानी इसके अंदर हो या आईसी के अंदर हो, तब वो जो है कम्युनिकेट कर पाता है, यानी जुड़ा होता है। लेकिन विदाउट वायर, तो इस चीज़ को हमको समझना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए एग्जाम्पल पे देखें, जैसे रिमोट हमारा काम करता है, वहाँ पे देखिए एक लाइट IR raise, second आता है ब्लूटूथ, उसके बाद यहाँ पे थर्ड आता है वाईफाई। इस समय फाइबर टेक्नोलॉजी है, फाइबर टेक्नोलॉजी में लेज़र मेथड यूज किए गए हैं। ये जो हमारा ब्लूटूथ था और वाईफाई जो था उससे और बेटर रिस्पांस के लिए देखिए सबसे मस्त टेक्नोलॉजी कौन सा आया निकल के, लेज़र टेक्नोलॉजी, जो कि आप यहाँ से बैठकर जहाँ पे गूगल है एक सेकंड में उसकी जो है ब्राउजिंग आप कर सकते हैं। देखिए कोई भी चीज़ें सर्च करते हैं तो तुरंत उसका रिस्पांस मिलता है, और कहाँ पे गूगल है और कहाँ पे आपकी मोबाइल है, कहीं से भी आप उसे सर्च करें तो ये टेक्नोलॉजी की स्पीड देखें तो इस मेथड को समझना ज़रूरी है, इसलिए कि जो भी टेक्नोलॉजी अब आपको मिलेंगे वो ऐसे ही टेक्नोलॉजी मिलेंगे हवा में, और हवा में चीज़ों को दिखाया जा नहीं सकता, फीलिंग कराया जा सकता है या तो उसे रिसीव कराया जा सकता है। अब आएगा प्रॉब्लम ये कि कैसे रिसीव करेंगे, तो उसको कुछ एग्जांपल पे दिया जाएगा। जैसे मोबाइल में नेटवर्क कैसे आता है, नेटवर्क का कहीं दिखाई नहीं देता, लेकिन यहाँ पे हज़ारों नेटवर्क हैं। और जैसे पहले स्टार्टिंग में देखें, शुरू की टेक्नोलॉजी जब हम रेडियो ट्रांजिस्टर को स्टेशन पकड़ाते थे तो उस समय देखिए श्रीलंका का जो वहाँ से आता था और हमारा जो नज़दीक का स्टेशन होता था उससे स्पष्ट आवाज़ आता था, लेकिन जब दूर के से कहीं से स्टेशन पकड़ता था तो देखिए उसको किस किस तरीके से जो है उस कॉइल में, ऑसिलेटर कॉइल में होके और एक PF से फ्रिक्वेंसी वहाँ पे छाट के इंटरमीडिएट फ्रिक्वेंसी क्रॉस करके ऑडियो के रूप में हमको सुनाई देता था। वो कैसे हो पाता था इतनी बारीक सी, यानी जो सिग्नल है ऑडियो की। तो इस चीज़ को आज हमको समझना ज़रूरी है, क्योंकि जो टेक्नोलॉजी है अब काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो गई है। अब उसको समझने के लिए हम कुछ एग्जांपल देंगे, आप अपना उस पर दिमाग लगाइएगा। जैसे मैंने कुछ चीज़ों को नोट किया है, क्योंकि अचानक ये चीज़ें गायब हो जाती है और अचानक ही आती हैं, जिसमें हमें इसे नोट किया है। देखिए रेडियो फ्रिक्वेंसी जो होती है, जिसके बैंड होते हैं, हम इसलिए बेसिक बता रहे हैं कि बहुत लोग उसको यूज किए होंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं, जो सिरामिक फ़िल्टर होता है, जो हमारा PF में यूज होता है। और सिरामिक किस चीज़ को कहा जाता है? जो मिट्टी का बना होता है। मिट्टी हमारा जो धरती से रिलेट करता है, उस चीज़ को आप समझें कि उसी, क्योंकि जो भी मेटल यहाँ पे मिले हैं ये कोई कहीं से लाया नहीं है। आप जब सारी टेक्नोलॉजी को बहुत गहराई से समझेंगे तब आप खुद को भी जान पाएंगे, और खुद को जान पाएंगे तभी बेटर कुछ कर पाएंगे, ठीक है। इसलिए इसमें ये नहीं देखना चाहिए कि हमारे टाइम वेस्टेड हो रहे हैं, क्योंकि आपके जो ध्यान जहाँ पे होते हैं वही चीज़ें मिल पाती हैं। जैसे आप शॉप पे काम करते हैं तो दिन भर आपका शॉप पे उसे मतलब बीत जाता है, तो आप जितना भी ध्यान जहाँ पे लगाए हैं वही चीज़ इकट्ठा कर रहे हैं। तो ऐसे हम भी जहाँ इस चीज़ पे ध्यान लगाए हैं वहीं से इस चीज़ को लाते हैं एक फीलिंग के द्वारा, क्योंकि हमारी जो लाइफ स्टार्टिंग से लेकर और आज तक की जो बीती हुई है इसमें, तो उसमें हम काफ़ी उसे टैली करते हैं। जब क्लियर होता है तभी हम आप लोगों को उस चीज़ के बारे में शेयर करके बताते हैं। आप ध्यान दें हमारे बातों को। हम अब देखिए उसमें पीएफ में उसकी जो है देखिए कितनी छोटी सी है। अब इस समय तो आपको एसएमडी लेवल में मिलेंगे। अभी एसएमडी का भी बताएंगे कि एसएमडी किस लिए बना है। एसएमडी का भी अभी हम बताते हैं थोड़ा सा। अब यहाँ पे हम सिरामिक फ़िल्टर की बात कर रहे थे। इसमें से फ्रिक्वेंसियाँ छाँटी जाती हैं, फ़िल्टर की जाती हैं। छाँटने का मतलब फ़िल्टर की जाती हैं। और मैं आपको ये भी बताया था कि इसमें भी जो है एक कैपेसिटर की तरह काम करता है और स्टोरेज जो होता है वो भी कैपेसिटर की तरह है। तो ये सारा यूनिवर्स एक एनर्जी है, इसे आप बहुत विशेष ध्यान दें। और इसको हम आप इस चीज़ को जो लोग हैं इसमें पुराने फील्ड में, वो जो हमारी वीडियो देख रहे हैं वो हमारी बातों को समझ रहे होंगे, और जो लोग नए हैं शायद उस बात को ना समझ पाएँ। तो आप थोड़ा सा इस बात को समझेंगे तो आप और लोगों को भी शेयर करेंगे तो काफ़ी ये चीज़ें जो है फैलेंगी, तो लोगों को एक थोड़ा सा जागरूकता आएगी स्वयं को जानने की। क्योंकि एक एक चीज़ों को जब एक्सप्लेन करके उसको क्लियर किया जाएगा तब हमको ये चीज़ समझ में आती है कि है क्या। क्योंकि यहाँ पर देखेंगे सबसे ज़्यादा ये जैसे इसमें देखे हैं, इसमें होलोग्राम जो हमारी टेक्नोलॉजी है, इसमें जैसे बाहर निकलते हुए आपको दिखाई दिया है 3D picture effect. तो इसको देखेंगे तो आप अपने आप को भी देख सकते हैं कि जैसे यहाँ पर जो भी इन्वर्स में है वो मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा, जैसे आप अपने आप को देख रहे हैं कि कितना वजन है, ठीक है। अपने आप वेट जो देखते हैं, वेट मतलब वजन कि कितने किलो के हैं, या आपका जो एक ताकत लग रहा है, इसी को अगर आप ऊपर ले जाएंगे, यानी एक मैक्सिमम ऊंचाई तक ले जाएंगे, जैसे हमारा वो जो है, जैसे आप अंतरिक्ष में देखे होंगे कि वहाँ पे लोग तैरते हुए मिलते हैं, ठीक है। वहाँ पे वॉइस भी नहीं सुनाई देती है और ना ही ये फिजिकल जो है अपने अनुसार वहाँ पे काम करता है, लेकिन वहाँ भी जो है ये चेतना जो है काम करती है, यानी हमारी कॉन्शियस वहाँ भी काम करती है। केवल फिजिकल लेवल जो है यहाँ पे, जैसे आप एक एग्जांपल ले लें, मैग्नेट चुंबक आप देखे होंगे, चुंबक पे जब कोई चीज़ चिपकाते हैं तो देखिए कितना ताकत लगता है, वही ताकत वही वेट है, वजन है, ठीक है। वैसे सेम हमारा है, इससे आप मैचिंग करा सकते हैं।
तो इस चीज़ को आपको समझना है कि वहाँ पे ऊपर जाके तो भी वो हमारा जो है कॉन्शियस काम करता है, लेकिन एक चीज़ काम करना बंद कर देता है, वो है फिजिकल मूवमेंट वहाँ पे। तो इसलिए देखिए वहाँ उसी हिसाब से हमको जो है काम करना पड़ता है। अब यहाँ पे यूनिवर्स में देखेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जो मेटल मिले हैं, जो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें मिली हैं, वो या तो धरती पे मिली हैं या तो धरती के अंदर मिली हैं, ठीक है। और जो भी चीज़ें मिली हैं उसके गुण के अनुसार उसकी जो है कार्य क्षमता को हम जान सकते हैं और जानते हैं, उसी के अनुसार उसे हम उस काम के लिए यूज करते हैं, ठीक है। जो भी इसी यूनिवर्स में यहाँ पे धरती पे है। देखिए यहाँ पर एक बात और बता दें, जैसे ये जो सारा चीज़ देख रहे हैं ये विदाउट वायर, ये यहाँ पे एक्चुअली एनर्जी है, टोटल एनर्जी मतलब ऊर्जा है। ऊर्जा में क्या है, प्रकाश है, प्रकाश मतलब लाइट, समझ रहे हैं। यहाँ पे भी जब लाइट का नाम लिया जाता है कि लाइट आई कि नहीं, जैसे बिजली, बिजली शब्द इसलिए कहा गया था जब आकाश में बिजली चमकी थी तब इसका खोज हुआ था, तो बिजली नाम वो उससे इसको कहा जाता था। प्रकाश क्या हुआ कि इसके द्वारा जो लाइट आई, अब वही देखिए थर्मल कैमरा लाइट को सेंस करता है, और जहाँ पे इसकी हीटिंग, अब आस्ते आस्ते सारे चीज़ क्लियर हो रहे हैं, ठीक है। और क्लियर कब हो पा रहा है, इस साइंस टेक्नोलॉजी के द्वारा। अगर ये साइंस ना होता, यानी ये विज्ञान ना होता, तो शायद बहुत सारी चीज़ें दिखा पाना, समझा पाना बहुत ही मुश्किल होता। तो इसलिए हमको बेसिक के तौर पे अभी सारी चीज़ों को अगर नहीं समझेंगे तो अभी तो कोई ऐसी बुक है नहीं, ऐसी कोई किताब है नहीं, या अभी यहाँ पे ऐसी कोई कॉलेज नहीं है कि जहाँ पे इस सारी चीज़ों को बताया जाए। अब आपको महसूस करके ही इस चीज़ को जानना पड़ेगा। तो जो इस फील्ड में हैं ऑलरेडी पहले से, वो इस हमारी बातों को समझ रहे होंगे, और जो नए होंगे उनके लिए थोड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि अभी वो वोल्टेज, करंट और इन चीज़ को फील करना काफ़ी कठिन होगा। जब उससे गुजरेंगे तो उस चीज़ को मतलब महसूस कर सकते हैं, क्योंकि बहुत आप गहरे में जाएंगे तो इस चीज़ को बहुत ही क्लियर समझ पाएंगे, क्योंकि अब सारी टेक्नोलॉजी बहुत ही गहरे में है। जैसे इस चिप के अंदर, बहुत छोटी सी चिप के अंदर बहुत सारे सर्किट जो है इकट्ठा कर दिए गए हैं, यानी इंटीग्रेट कर दिए गए हैं। सारी जो बाहर थे पूरी जो है एक मॉड्यूल के रूप में, जैसे मॉड्यूल होता था हमारा कि पावर सप्लाई में यहाँ पे कोई मॉड्यूल यूज कर लो इसको यूज करने के लिए, ऐसे ही सिस्टम है कि पहले अलग अलग सेक्शन होते थे, अलग अलग जगह पे जो है एक विभाग बटा होता था। अब क्या है कि एक एक सिस्टम को जो है एक ही आईसी में कर दिए गए हैं। तो वो जो बहुत सारे स्टेज होते थे वो सारे स्टेज को इकट्ठा आईसी के इंटरनल ही कर दिया गया है। ये नैनो टेक्नोलॉजी की वजह से हो पा रहा है। तो अब हमको जो टेक्नोलॉजी है उसी के अनुसार इसको समझना है, जानना है। यहाँ पे अभी हम और आगे बताते हैं इसके बारे में भी।
क्योंकि हमारे हिसाब से मैं जो फील कर रहा हूँ कि ये जो आकाश है और ये धरती, इसके बीच कंटिन्यू एक स्विचिंग है और वो है ऊर्जा, और वो भी जो है कांस्टेंट नहीं है। क्योंकि आप देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है हमेशा कंटिन्यू फ्लो होता रहता है, इसीलिए आप उसका जो देखिए कुछ दूर जाके वो वीकनेस होता है। तो वीकनेस के लिए जैसे टावर है मोबाइल का जो वो है नेटवर्क को देखिए कुछ देर बाद जाके यानी कुछ दूर जाके जो है वीक हो जाता है, तो वहाँ पे टावर लगाने की ज़रूरत होती है। ऐसे हमारा जो वाईफाई एरिया है वो भी कुछ दूर दूर के लिए जितना वो डिज़ाइन किया होता है उसी हिसाब से उसका जो है रेंज होता है। उस रेंज के अंदर जितने मोबाइल होंगे उस नेटवर्क को सेंस कर पाते हैं, जो हमारे घर में होता है फाइबर वाला। तो ये सारी टेक्नोलॉजी को आप समझेंगे तो बहुत कुछ जानने को मिलेगा। और एक बात इसमें बता दें कि जैसे हम लोग देखते हैं या कोई चीज़ काम करते हैं तो ये होता है कि यहाँ पे कोई नहीं देख रहा है, तो हम देखने का जो ज़्यादातर कहने का मेरा हम सब लोग का पर्पज़ होता है कि जो अदर लोग हैं जैसे हमारे जैसे लोग, वो लोग नहीं देख रहे हैं। लेकिन अगर देखने की बात करें तो ये जितने भी लाइट हैं यूनिवर्स में, यहाँ पे आप कहीं भी कितना भी अंदर कुछ भी रहें, जहाँ तक लाइट जा रही है, रोशनी जा रही है, ये आपको देखा जा रहा है, ठीक है। और देख के ही सारे आप जो भी काम कर रहे हैं उस चीज़ को जो है रीड आउट करके उसी के मोमेंट के अनुसार ही आपको सारे रिजल्ट मिल पाते हैं। हमको ये लगता है कि हमको कोई नहीं देख रहा है और वो सारी घटनाओं को हम लोग अंजाम देते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आपको उस टेक्नोलॉजी को समझेंगे तो स्वयं को जान पाएंगे कि हमारा इस अस्तित्व में क्या काम है और किस लिए आए हैं और मेरा धर्म क्या है। धर्म मतलब काम। यहाँ पे सब एनर्जी का खेल है। अब चलिए यहाँ पर आगे दिखाते हैं। ये SMD इसलिए डिज़ाइन किया गया है, SMD technology, SMD component, कि उसको जो है असेंबल करने में काफ़ी इजी होता है, क्योंकि रोबोट द्वारा जो टेक्नोलॉजी है उसके द्वारा ही सारे सिस्टम बनते हैं। अब जो भी इसकी डिज़ाइन हो रहे हैं, जो भी असेंबल किए जा रहे हैं, वो सब जो है एक रोबोट के द्वारा जो है इसके सारे कंपोनेंट को रखा जाता है एक सरफेस। इसीलिए इसका नाम है कि SMD मतलब हुआ सरफेस माउंट डिवाइस। सरफेस माने एक उस पर जो PCB पे रखा जाता है, माउंट माने जोड़ना होता है, लगाना होता है, और डिवाइस मतलब ये जो कंपोनेंट हैं, जैसे ये हुआ, ये हुआ, ये हमारा रेजिस्टेंस हुआ, ये रेगुलेटर हुआ, IC हुआ, तो ये सबको जो है डिवाइस बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस। अब यहाँ पे अब जो ये टेक्नोलॉजी है इसको समझने के लिए आपको इसके बेसिस पे समझना होगा। जैसे पहले क्या होता था, ये रेजिस्टेंस पे कलर कोड होते थे जिसकी वैल्यू जान लिया जाता था, और कुछ दिन में ये था कि इस पे लिखा होता था कि ये 10K है कि 1K है। अब जो आपको इधर जो भी मिलेंगे वो चीज़ें इस पे लिखा भी नहीं होगा और इस तरीके से होगा। अब आपको इस टेक्नोलॉजी को कैसे जानना होगा, इसको जानने के लिए भी जो है एक एग्जाम्पल है, उस पर जो है हम आपको थोड़ा सा इस पर हिंट देते हैं, आप उस पर गेस करिएगा, हम आगे वीडियो फिर बनाएंगे। जैसे यहाँ पर देखें, ये जो रेगुलेटर होता है ये यूज किया जाता है तो इसमें कुछ वोल्टेजेस होते हैं। जैसे हमारा 5 वोल्ट हुआ तो एक वोल्टेज मतलब फिक्स किए जाते हैं, 12 वोल्ट हुआ, 5 वोल्ट हुआ या जो 110 वोल्टेज हुआ। जैसे बैकलाइट होगा तो हमारा 110 वोल्टेज या 120 वोल्टेज या 280 यानी 28 वोल्ट, 33 वोल्ट, यही सब आसपास जो भी वोल्टेज रहते हैं यहाँ पे फिक्स होते हैं। तो किसी किसी में दो वोल्टेज सेंस किए जाते हैं। जैसे यहाँ पे इसका ये ले लिया जाएगा हमारा 12 वोल्ट वाली यहाँ सप्लाई, और यहाँ पे अगर लिया जाएगा तो बैकलाइट का लिया जा सकता है, या अगर अदर हमारा जो स्कूटी चार्जर है या वहाँ पे है तो इनको जो यूज करने का तरीका है उसी हिसाब से यहाँ पे अब मल्टीपल यूजेज यानी यूनिवर्सल मॉड्यूल आप इसको डिज़ाइन कर सकते हैं। यूनिवर्सल डिज़ाइन मतलब कुछ जंपर होंगे जिसके द्वारा आप इसको जो है एक मॉड्यूल के रूप में कर सकते हैं, और अगर फॉल्ट हो तो उसे डायरेक्ट आप इसे जो है कहीं भी छोटा सा एक बनाकर SMD level में छोटा हो ही जाता है इसकी साइज़, तो आप बहुत ही छोटे से PCB में बहुत ही इसको एक अच्छे से डिज़ाइन करके आप लगा सकते हैं। और अगर कुछ लोग को तो ऐसे मालूम हो जाएगा कि अगर 5 वोल्ट है तो यहाँ पे इसकी वैल्यू इतना होगा, या हमारा 110 वोल्टेज है तो इसकी वैल्यू इतना होगा, इसका वैल्यू इतना होना चाहिए। और नेक्स्ट जो ऑप्शन है कि यहाँ पे जो वोल्टेज मिल रहे हैं इसको कैलकुलेशन करके जो है निकाला जाता है कि यहाँ का वैल्यू और यहाँ का वैल्यू।